हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों south eastern coal fields limited जो कि कोल इंडिया की एक मिनी रत्ना कंपनी है, यहाँ क्लेरिकल ग्रेड थ्री की 196 वैकेंसीज निकली हुई है। आइए जानते हैं अप्लाई करने की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगी, एज लिमिट क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है और अप्लाई करने का क्या प्रोसेस रहेगा। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको टाइमली मिलती रहे। दोस्तों, यहाँ क्लर्क ग्रेड थ्री में 196 वैकेंसी निकली हुई है। यहाँ एससी के लिए 90 वैकेंसीज रहेगी, एसटी के लिए 37 वैकेंसीज है और जनरल के लिए 69 वैकेंसीज निकली है।
इसमें केवल एस के कर्मचारी अप्लाई कर सकते हैं।
आपकी एज लिमिट एंड एलिजिबिलिटी 24 अगस्त के अकॉर्डिंग चेक की जाएगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो अगर आपने टेंथ पास किया हुआ है, इसके साथ ही अगर आपके पास मिनिमम थ्री इयर्स का वर्क एक्सपीरियंस है तो ही आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले आपको एक रिटन टेस्ट देना होगा जो कि 60 मार्क्स का रहेगा। रिटन टेस्ट को क्लियर करने के बाद आपको कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट के लिए कॉल किया जाएगा और ये 30 मार्क्स का रहेगा। क्वालिफिकेशन के लिए आपको 10 मार्क्स अलॉट किया जाएगा एंड यहाँ टोटल 100 मार्क्स के बेसिस पे आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी। रिटन टेस्ट में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे एंड यहाँ टोटल 60 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और टोटल 60 मार्क्स का रहेगा। रिटन टेस्ट क्वालिफाई करने के बाद आपको कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट के लिए कॉल किया जाएगा एंड ये 30 मार्क्स का रहेगा। अगर आपने मैट्रिक किया हुआ है तो आपको 5 मार्क्स दिया जाएगा क्वालिफिकेशन के लिए। अगर आपने ट्वेल्थ पास किया हुआ है तो आपको 6 मार्क्स दिया जाएगा। अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो आपको 8 मार्क्स दिया जाएगा और अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है तो आपको 10 मार्क्स दिया जाएगा। अप्लाई करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म इस Notification के एंड में दी हुई है। आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना होगा, उसके बाद इसे स्कैन करके इस ईमेल आईडी पे पोस्ट करना होगा। ईमेल रिसीव करने की लास्ट डेट 23 सितंबर रहेगी और हार्ड कॉपी रिसीव करने की लास्ट डेट 30 सितंबर है। एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपको बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स भी भेजने होंगे। आप इस लिंक से एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों, यहाँ परमानेंट जॉब निकली हुई है, सैलरी बहुत ही अच्छी है। इस Notification की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है, तो आप वहाँ जाके चेक करो एंड अप्लाई जरूर करना। इससे जुड़ा अगर आपका कोई सवाल हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो और इसी तरह की गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.